चोपड़ा है जो किसने यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हरदिक स्वागत करता हूँ मेरे प्यारे बच्चो काफी सारे स्टुडेंट के कोमेंट्स इस परकार से आ रहे हैं कि नीट 21 का रेजल्ट कब तक आ सकता है आंस्वर की और ओमार सीट कब तक रिलीज होने की संभावना है तो अभी नीट 21 का रेजल्ट 15 अक्टूबर के निरवाई आने की संभावना है क्योंकि अभी 10 अक्टूबर तक फेज 2 के रेजिस्टेसन है उसके बाद रेजल्ट प्रोसेसिंग के लिए 4-5 दिन का समय लग ही जाएगा क्योंकि इसमें अभी काफी सारे स्टूडेंट ने कैटेगरी चेंज की है और रेजल्ट में कैटेगरी रेंक भी होती है तो इसमें अभी समय लग सकता है अभी इसी के भी जल्द ही आंस्वर की रिलीज हो सकती है और ओमार सीट भी रिलीज होने की पूरी-पूरी संभावना है क्योंकि 2-3 दिन का समय आंस्वर की और ओमार चलेंज के लिए दिया जाएगा तो माना जा रहा है कि एक दो दिन के अंदर ही आंस्वर की और ओमार डिस्पले और रिकोडेड रिस्पॉंस डिस्पले हो जाएंगे तो जैसे ही ये अपलोड हो जाएंगे हम आपको इंफॉर्म कर देंगे आप भी इसकी वेबसाइट नीट.nta.nick.in पर विजिट करकी चेक कर सकते हैं तो जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी हम आपको इंफॉर्म कर देंगे मिलते हैं नई अपडेट के साब नए वीडियो में तब तक के लिए जैग